पिछले कुछ सालों में दक्षिण भारतीय फिल्मों ने सफलता की जो रफ्तार पकड़ी है, उसे देखते हुए हर कोई स्तब्ध है। हालांकि उनके कंटेंट तो पहले से ही बेहतर होते थे, लेकिन वो फिल्में हिंदी बेल्ट तक ना पहुंच पाने के कारण लोग उन फिल्मों से अनजान रहते थे। लेकिन अब पैन इंडिया फिल्में बनने से यहाँ की फिल्में हर किसी तक पहुंच रही हैं और हिंदी बेल्ट के दर्शकों को दक्षिण भारतीय फिल्मों के निर्माता, निर्देशक और कलाकारों की काबिलियत का पता चल रहा है। इतना ही नहीं, वहां की फिल्मों में जिस प्रकार से देशभक्ति, परिवार के प्रति प्यार, देश के प्रति प्यार को पिरोकर दिखाया जाता है, उसके कारण भी लोग हिंदी सिनेमा से उन्हें कंपेयर करते हैं और हिंदी फिल्म इंडस्ट्री से बेहतर वहां की इंडस्ट्री को बताते हैं। अब इस हिंदी सिनेमा और दक्षिण भारतीय सिनेमा के अच्छे बुरे के बीच Kangana Ranaut ने भी अपनी राय दे डाली है। Kangana Ranaut अपने बयानों की वजह से हमेशा चर्चा में रहती हैं। इस बार उन्होंने साउथ की फिल्म और उसके कंटेंट को लेकर अपने सोशल मीडिया पोस्ट पर अपना रिएक्शन शेयर किया है। इसके साथ ही उन्होंने फिल्मों की सफलता का कारण भी बताया है। कंगना ने हिंदी सिनेमा को करप्ट न करने की नसीहत भी दी है। कंगना Twitter से बैन होने के बाद Instagram पर एक्टिव रहती है। उन्होंने अपनी पोस्ट पर लिखा, साउथ की फिल्में और उनके कंटेंट अच्छा होने के तीन कारण हैं। पहला कि वो भारतीय संस्कृति की जड़ों की गहराई से जुड़े हुए हैं। दूसरा, वो लोग अपनी अपनी फैमिली और रिश्तों से सच में प्यार करते हैं, वो वेस्टर्न लोगों की तरह दिखावा नहीं करते। और तीसरा, वहां के लोगों का प्रोफेशनलिज्म और पैशन अविश्वसनीय है। इसके साथ ही कंगना ने साउथ इंडस्ट्री को नसीहत देते हुए कहा, आपको करप्ट करने के लिए Bollywood को परमिशन नहीं देनी चाहिए। पिछले कुछ सालों से साउथ की फिल्मों ने नॉर्थ इंडिया में भी अच्छी खासी कमाई की है। इसमें बाहुबली, केजीएफ जैसी फिल्में हैं। इस साल कोविड के संकटों के बीच अल्लू अर्जुन की पुष्पा रिलीज हुई थी। इस फिल्म ने हिंदी बेल्ट से 100 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई की थी। कंगना के वर्क फ्रंट में उनकी फिल्म धाकड़ और तेजस सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है। वहीं कंगना अभी अपने प्रोडक्शन हाउस की फिल्म टीकू वेड्स शेरू के शूट में व्यस्त है। इस फिल्म में नवाजुद्दीन सिद्दीकी मुख्य भूमिका में नजर आएंगे। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।